Hello everyone and welcome back to my channel My Classroom. तो यहाँ हम पढ़ते हैं, अभी जो हमारा सीरीज़ चल रहा है वो है फिफ्थ स्टैंडर्ड का और हमारी बुक है Sparrow बुक। और ये है Sparrow बुक जो मेनली ICSE बोर्ड के लिए है, बट कुछ लेसन्स जो NCERT द्वारा भी प्रिस्क्राइब किए गए हैं। तो हो सकता है जो हम लेसन आज पढ़ रहे हैं वो आपकी बुक में भी हो, बट फिफ्थ स्टैंडर्ड की बुक आप देख लीजिए। और हमारा आज का जो लेसन है वो है The Half Lie. और इस हाफ लाई में हमने अब तक, ये हमारा थर्ड पार्ट है इस लेसन का, The Half Lie का। और जैसा कि मैं आपको थोड़ा सा स्टोरी बता देती हूँ अभी तक हमने क्या पढ़ा है, नहीं तो आप आ, दूसरे जो दो पार्ट हैं वो आप देख सकते हैं, सुन सकते हैं। हाफ लाई मतलब आधा झूठ। यहाँ पर हमने पढ़ा है कि अभी तक जो एक बिजनेसमैन है कायरो में, ठीक है, मर्चेंट यानी व्यापारी, वो एक स्लेव यानी एक गुलाम को खरीद कर लाता है जिसका नाम होता है काफुर। और वो काफुर साल में एक बार एक झूठ बोलता है। तो जब उसने मर्चेंट ने खरीदा तो उसे बताया गया कि ये एक बार झूठ बोलता है और ये जो एक झूठ है आपको उसका सहन करना पड़ेगा। तो जो बिजनेसमैन था वो तैयार हो गया था। उसने सोचा एक ही झूठ बोलता है, यहाँ तो जो और गुलाम है वो बहुत झूठ बोलते हैं, तो मैं इसको बेयर कर लूँगा, मैं इसको बर्दाश्त कर लूँगा। तो चलिए पढ़ते हैं। सो, तो ये एक झूठ जो था वो जब एक बार उसका मालिक कहीं गया था नया साल सेलिब्रेट करने के लिए, तो वो अपने घर काफुर को उसने भेजा कि घर से तुम कुछ लेकर आओ, और घर जाकर उसने अपनी मालकिन से ये बोल दिया कि मालिक मर गया है। ये उसका झूठ था। और अब जब उसकी मालकिन ने विश्वास कर लिया कि अच्छा मालिक मर गया है, तो बहुत रो रही थी, दुखी हो रही थी। तो चलिए देखते हैं अब आगे। और तो वहाँ पर उस टाइम ये कस्टम था कि जब कोई घर का जो मालिक की डेथ हो जाती थी तो घर में जो भी सामान होता था उसको पूरा तोड़ा जाता था, फेंका जाता था। तो काफुर भी अपनी मालकिन की मदद कर रहा था उस सामान को तोड़ने में, और वो दोनों रो रहे थे और सामान तोड़ रहे थे। तो अब उससे आगे, so now let us go and fetch my poor husband's body, said the merchant's wife. तो अब मर्चेंट की जो वाइफ है वो बोलती है कि चलो अब मैं अपने मेरे हस्बैंड की बॉडी को फेच यानी वहाँ जाकर लेकर आती हूँ। She ran out of the house, और वो घर से बाहर की तरफ भागी। With all the people following her, और साथ साथ उस जो और भी लोग वहाँ इकट्ठे हो गए थे उसको फॉलो कर रहे थे। And as they went through the streets more and more people began to join in.
और जैसे वो गलियों में से जा रहे थे, वेंट थ्रू द स्ट्रीट, गलियों में से जा रहे थे, मोर एंड मोर पीपल, मतलब जो भी उनको देखता था सुनता था, लोग उनके साथ उनको ज्वाइन कर लेते थे। Kafur ran before them all, और काफूर उन सब में से भाग, मतलब आगे आगे भाग रहा था। Still howling and weeping and cried loud, और अभी भी वो बहुत ज़ोर ज़ोर से रो रहा था, चिल्ला रहा था। ओ my poor master, my poor master, अरे मेरा मालिक, अरे मेरा मालिक करके वो बहुत ज़ोर ज़ोर से रो रहा था। Soon he had outdistanced all the others. Soon मतलब जल्दी ही उसने सभी लोगों को पीछे छोड़ दिया और मतलब उनसे आगे निकल गया। So that he got to the garden first, <clears throat> ऐसा उसने कि, इसलिए किया कि जिससे वो वहाँ जो गार्डन में सबसे पहले पहुँच जाए। With a huge crowd some way behind, और जो बहुत जो भीड़ इकट्ठा हो गई थी उसको बहुत पीछे छोड़कर। Then though he still howled and wept, he began to cry out. और वो जबकि वो अभी भी जो है ना रो रहा था और बहुत सुबक रहा था। He began to cry out, और अब वो जोर से चिल्लाने लगा जैसे ही वहाँ पहुँचा। ओ वो वो ओ my mistress, my mistress, who will care for me now. अब जब वो वहाँ गार्डन में पहुँच गया तब उसने क्या बोला, उसने बोला अरे मेरी मालकिन, मेरी मालकिन, who will care for me, अब मेरी देखभाल कौन करेगा। His master who was sitting peacefully with his friends heard him. उसका मालिक जो वहाँ आराम से शांति से अपने फ्रेंड्स के साथ बैठा था उसने उसको सुन लिया। What's this said the merchant. अब मर्चेंट ने कहा ये क्या, क्या हुआ। Standing up and looking very pale, वो खड़ा हो गया और बहुत ही पेल यानी बहुत बीमार जैसा दिख रहा था। What on earth has happened, what on earth has happened का मतलब होता है क्या हुआ। What on earth मतलब क्या हो गया। आहा my master said Kafur, when I reached your house, तब काफूर ने कहा अरे मालिक, when I reached your house, जब मैं आपके घर पहुंचा, I found that it had fallen down and that everyone inside it had been killed. तो जब मैं आपके घर पहुंचा, I found मैंने देखा या मुझे मिला, that it had fallen down कि वो जो घर है वो गिर गया था, नीचे गिर गया था, and that everyone inside it had been killed, और जो भी घर में अंदर था सब मर गए। My wife said the merchant, merchant ने पूछा मेरी वाइफ, मेरी पत्नी, डेड क्राइड काफूर, काफूर चिल्लाया मर गई। And the mule I loved to ride on, तो उसने कहा वो जो खच्चर था जिस पर मैं, मुझे लव्ड टू राइड, जिस पर बैठकर मुझे बैठना मुझे बहुत पसंद था, crushed too cried Kafur, Kafur ने कहा वो भी क्रश हो गया, मतलब वो भी मर गया। And my son and my daughters, फिर उसने फिर पूछा मेरे बेटा और मेरी बेटियां, all dead cried Kafur, Kafur ने कहा सब मर गए। And the sheep and the geese and the hens too, और शीप, गीज और मुर्गियां भी सब मर गई। <clears throat> Sorry.
Then the merchant beat his chest and tore his fine clothes. अब मर्चेंट ने अपनी छाती को पीट लिया and tore his fine clothes और अपने कपड़ों को। His friends also cried with him और उसके दोस्त भी उसके साथ रोने लगे। And they all started off towards the city और वो सभी सिटी की तरफ स्टार्टेड ऑफ मतलब उन्होंने उसकी तरफ चल दिए। They had not gone far वो बहुत दूर नहीं गए थे। व्हेन मतलब जब, of course they met the merchant's wife and family वो बहुत दूर नहीं गए थे जब वो मर्चेंट की वाइफ और फैमिली से मिले। And the huge crowd of neighbours और नेबर्स यानी पड़ोसियों की बहुत बड़ी भीड़। Oh are you safe cried the merchant's wife. Merchant की वाइफ चिल्लाई, अरे तुम सेफ हो, तुम सुरक्षित हो। Oh how is it with you cried the merchant. अब मर्चेंट ने बोला और तुम कैसी हो? हाउ मतलब तुम कैसी हो, क्योंकि Kafur. Why we are all right said his wife. तो उसकी वाइफ ने कहा क्यों, हम सब ठीक हैं। But Kafur came weeping with his clothes torn and told us the wall of the garden had fallen upon you as you feasted. But Kafur, तो उसकी वाइफ ने बोला कि बट काफूर तो रोता हुआ आया, उसके कपड़े फटे हुए थे और उसने बताया कि गार्डन की जो वॉल थी वो तुम्हारे ऊपर गिर गई थी जब तुम लोग वहाँ फीस्टेड मतलब कुछ खा रहे थे। No said the merchant. Merchant ने कहा नहीं तो नहीं। Kafur ran in here, Kafur यहाँ आया भागता हुआ, वीपिंग एंड क्राइंग, रोता हुआ चिल्लाता हुआ, clothes torn and with dust on his head, तो उसके कपड़े फटे हुए थे और उसके माथे पर धूल लगी हुई थी। And told us the wall had fallen upon you, और उसने बताया कि दीवार तुम्हारे ऊपर गिरी थी। And that you all were killed, और जिससे तुम सब लोग मर गए। Then they both turn on Kafur, तब वो दोनों काफूर की तरफ एक मुड़े। Who was still weeping and crying and beating his chest, जो अभी भी रो रहा था, चिल्ला रहा था और अपनी छाती को पीट रहा था। How's this you wretch said the merchant. तो उसने कहा, रेच मतलब होता है एक बहुत ही मीन पर्सन, एक बहुत ही जिसके कहते हैं कि जिसका कोई, जिसको कुछ पता नहीं होता है, जिसका चरित्र ठीक नहीं होता, मीन पर्सन, एक अच्छा न, मतलब वो अच्छा आदमी नहीं था। Said the merchant you won't get off lightly, तुम ये सब तुम्हें जो है ना इतनी आसानी से तुम्हें मैं नहीं छोड़ूँगा इस तरह से। I can tell you, मैं तुम्हें बता सकता हूँ, just wait till we get home, जरा रुको जब तक हम घर जाते हैं। And then you will have a beating you won't forget, और तब मैं तुम्हें इतना मारूँगा कि तुम उसको नहीं भूलोगे।
Oh no master, answered Kafur with a grin. Grin मतलब वो बड़ी आ, एक अजीब सी स्माइल से स्माइल थी उसके फेस पर। ग्रिन मतलब एक चालाकी वाली हंसी। अरे मास्टर नहीं, that would not be fair, ये तो ठीक नहीं होगा, मतलब ये राइट नहीं होगा। You bought me cheap, तुमने मुझे बड़े सस्ते में खरीदा था। Because I had one fault, क्योंकि मेरा में एक कमी थी। And you said you would put up with the consequences, और तुमने कहा था कि जो you would put up with consequences of me telling one lie a year. तो कौन सी ये जो कॉन्सिक्वेंसेस है इसका मतलब होता है कि जब कुछ होता है, कोई भी घटना होती है तो उसके बाद में मतलब उसका जो रिजल्ट क्या होता है। तो ऑफ मी, क्योंकि तुम्हें बता दिया था कि मैं एक बार झूठ बोलता हूँ। So far this has only been half a lie, me telling one lie a year, कि तुम्हें बताया गया था कि मैं एक बार झूठ बोलता हूँ। So far this has only been half a lie, तो अभी तक ये आधा झूठ है। Before the end of the year I will tell the other half, तो जब साल ख़त्म हो जाएगा उससे पहले मैं दूसरा मतलब जो आ, बचा हुआ आधा है वो बताऊंगा। The merchant became furious, furious मतलब बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाना। तो मर्चेंट जो था वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया। But all the family members and friends suggested that it would it would not be fair for him. But all the family members and friends suggested, but सभी फैमिली वालों ने और फ्रेंड्स ने सजेस्ट किया, उसको समझाया that it would not be fair for him, कि ये उसके साथ ठीक नहीं होगा, मतलब करेक्ट नहीं होगा, टू पनिश काफुर, काफुर को पनिशमेंट देना। When he got home and found his house in such a state, so जब वह घर गया and found his house in such a state, और जब उसने देखा अपने घर को, उसकी जो हालत हो गई थी घर की, and so much damage done, और जो बहुत सारा डैमेज यानी जो नुकसान हो गया था क्योंकि उसने सब तोड़ दिया था, वहाँ पर खिड़की टूटी थी, सब बर्तन टूटे हुए थे। ही रिमेंबर्ड विद हॉरर, मतलब वो बड़ा उसको बहुत ज़्यादा, that Kafur had talked about more lies before the year was out. He remembered with horror मतलब वो एक तरह से डर गया, दैट काफुर हैड टॉक्ड, कि काफुर ने बता दिया था कि about more lies before the year was out, कि इससे पहले कि साल ख़त्म हो वो और झूठ बोलेगा। Do you call this only half a lie, तो उसने कहा तुम इसे सिर्फ आधा झूठ बोलते हो। Yes master said Kafur grinning, grinning मतलब अगेन बड़ी चालाकी से हंस रहा था। हाँ मास्टर, जी मालिक। Why then a whole lie of yours would wreck a city or even two. तो जो मर्चेंट था उसने बोला।